दोस्तो कई रिपोर्ट्स के एकॉर्डिंग साल 2008 में फिनलेंड की पुलिस ने ये दावा किया कि एक मच्छर के जरिये उन्होंने एक चोर को पकड़ा है दरअसल उनके पास गाड़ी चोरी होने की एक कंप्लेन आती है गाड़ी चोरी हुए लोकेशन से 25 किलोमीटर दूर फाइनली एक रेलवे स्टेशन पर वो गाड़ी पुलिस को मिल जाती है अब उस गाड़ी की जब इन्वेस्टिकेशन करे थे चान बिन करे थे तब दोस्तो उनको गाड़ी में एक मच्छर मिलता है मच्छर को यहां से भेज दिया जाता है एक लेबर्टरी में और उस मच्छर ने जो खून चूसा है उसकी चान बिन की जाती है उसकी डी एने की रिपोर्ट्स आती है इस रिपोर्ट्स को पुलिस ने अपने डाटाबेस के साथ स्कैन किया और इसके बाद उनको एक मैच मिल गया यानि की एक आदमी के साथ वो बलड सैंपल मैच हो गया और इस तरीके से पुलिस ने इस चोर का पता लगाया दोस्तों वाकई में ये सुनकर बहुत अजीब लगता है क्योंकि जो CID में हम देखते हैं वो रियल लाइफ में यहां हो गया